नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GV MONITOR में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि paysense एप्लीकेशन में लोन लेने का सही तरीका क्या है, इसमें आप लोन के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं और लोन आपको जो है इस एप्लीकेशन में कितने रुपए तक का आपको लोन मिल जाता है और कैसे जो है आपको इसका रिपेमेंट करना होता है, कितना इंटरेस्ट जाता है, कितनी प्रोसेसिंग फ़ीस जाती है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों अगर आप भी जो है paysense एप्लीकेशन से लोन लेना चाहते हैं तो आपने बिल्कुल जो है सही वीडियो को चुना है। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देखने को मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों का समय न लेते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है paysense एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए सबसे पहले जो है आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप इसको वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं या दोस्तों आपको जो है इसको प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे आप इसको डाउनलोड करेंगे उसके बाद में यहाँ पर जो है आप इसको ओपन कर लेंगे। चलिए पहले मैं आपको जो है इस एप्लीकेशन के बारे में बता देता हूँ कि इस एप्लीकेशन में आपको कितना लोन मिलता है और कितना इंटरेस्ट लगता है। तो इस एप्लीकेशन में दोस्तों आप जो है पर्सनल लोन जो है पाँच हज़ार से लेकर पाँच लाख तक का जो है इस एप्लीकेशन से लोन ले सकते हैं। और यहाँ पर जो आपको इंटरेस्ट लगता है वो इंटरेस्ट दोस्तों यहाँ पर जो है आपको सोलह परसेंट से लेकर छत्तीस परसेंट तक का जो है आपको यहाँ पर अप्रोक्स इंटरेस्ट लगता है। और यहाँ पर मान लीजिए जैसे कि आप जो है इसका रिपेमेंट कितने महीने में कर सकते हैं, इसका रिपेमेंट आप जो है चौबीस महीने तक कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको यहाँ पर एक लाख का लोन मिलता है तो आप उसका रिपेमेंट जो है चौबीस महीने की यानी कि दो साल तक कर सकते हैं। अब चलिए दोस्तों, मान लीजिए यहाँ पर जैसे कि आपको जो है यहाँ पर एक लाख रुपए का लोन मिलता है, एक लाख रुपए का लोन मिलेगा तो आपको जो है उसका रिपेमेंट यहाँ पर चौबीस महीने के लिए करना होगा और जो आपका इंटरेस्ट लगेगा वो अप्रोक्स उसमें ही जो है जीएसटी रहेगी। टोटल यहाँ पर चौबीस परसेंट आपसे लग जाता है, उसमें चार्जेस, प्रोसेसिंग फीस, जीएसटी वो सब शामिल रहेगी। और यहाँ पर जो आपकी ईएमआई बनेगी वो यहाँ पर पाँच हज़ार तीन सौ इक्यानवे रुपये की समथिंग बनेगी और यहाँ पर जो आपसे इंटरेस्ट लगेगा वो उनतीस हज़ार तीन सौ चौरासी रुपये का होगा। टोटल रिपेमेंट आपको जो है यहाँ पर एक लाख इकतीस हज़ार आठ सौ चौरासी रुपये का करना होगा। तो दोस्तों आप लोग जो है इंटरेस्ट के बारे में इसके समझ गए होंगे। अब चलिए जानते हैं कि इसमें जो है कैसे अप्लाई करा जाता है। तो आप जो है इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद में आपके सामने ये इस तरह से ओपन होगा। अब यहाँ पर आप अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद में यहाँ पर आपके सामने इस तरह से ये आ जाएगा। अब यहाँ पर गेट स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपसे यहाँ पर जो भी परमिशन मांगेगा आप उसको अलाउ करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर जो है जैसे आप परमिशन को यहाँ पर अलाउ कर देते हैं, उसके बाद में आपको अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नंबर डालने के बाद में आपके नंबर पे एक ओटीपी कोड आएगा और आप उस ओटीपी कोड को आप यहाँ पर डालेंगे। अगर आप यहाँ पर इसको जो है ओटीपी डालने के बाद में इसको आप व्हाट्सएप पे रीड करना चाहते हैं, जो भी नोटिफिकेशन आए व्हाट्सएप पे आए आपके, तो आप इसको इनेबल करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर जो है तो दोस्तों मेरे फ़ोन में जो है यहाँ पर ओटीपी नहीं आ रही है किसी प्रॉब्लम की वजह से। उसके बाद में आप जो है यहाँ पर ओटीपी को डालेंगे। उसके बाद में आप जो है अपना लोन सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि आप किस तरह का लोन लेना चाहते हैं, जैसे कि personal loan, home loan, vehicle loan या कार लोन। तो उस तरह के बाद में आप जो है यहाँ पर अपने जो है बेसिक डिटेल्स को फिल करेंगे, जैसे कि आप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हैं या सैलरी बेस पर आप काम करते हैं कहीं, वो आप यहाँ पर डिटेल को फिल करेंगे। उसके बाद में आपसे यहाँ पर जो है पैन कार्ड नंबर मांगेगा। पैन कार्ड नंबर के देने के बाद में आपकी एलिजिबिलिटी को चेक किया जाएगा कि आप जो है कितने लोन के लिए पात्र हैं। उसके बाद में आपको जो भी लोन मिलेगा आप उसको जो है सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में आपकी ईएमआई बनेगी, कितने दिनों के लिए आपको लोन मिलेगा। उसके बाद में आपके बैंक का वेरिफिकेशन होगा, आपको अपने बैंक अकाउंट को इसमें ऐड करना होगा। बैंक अकाउंट को ऐड करने के बाद में आपको जो है यहाँ पर जो भी आपको लोन मिलता है वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है इस एप्लीकेशन में लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।